आज बन रही है मा बेटी रसोडा में बेसन किये टेस्टी और हैल्दी सी बर्फी चलिए हमारे साथ किच्छन में राजे स्थानी बेसन की बर्फी बनाने के लिए हमने यह लिया है दो कप बेसन बेसन हमने यह मोटा लिया है आप किसी भी परकार का बेसन यूज़ कर सकते हैं साथ ही में हमने यह 500 g देशी घी लिया है एक कप मावा लिया है जिसको हमने ग्रेट कर लिया है हमारा घंठा बनाववा मावा है हमने यह 200 g चीनी ली है गानिशिंग के लिए किशमिश बादाम और इलाइची लिया है गैस पर रखेंगे एक मोटे तले की कढ़ाई उसमें एड़ करेंगे पहले हम एक कप घी, घी को हम अच्छी तरह से तेज गरम करेंगे, घी हमारा गरम हो चुका है एड़ करेंगे हमारा बेसन, बेसन को करेंगे मिक्स, बड़ी साउधाने से मिक्स करें, घी उच लेना, घी क साथ हम यहां हमारे बेसन की सिकाई करेंगे गैश की फिल्म हम मीडियम रखेंगे और चलाते हुए हमारे बेसन को भूनेंगे थेकित्रम होगी पांच मिनट हो चुके कितना प्यारा क्लर आ गया है हमारे बैसन में अभी इसको ठोड़ा टाइम ओ लगेगा अभी भी हम इसको मेडियूम पर ही चलाते हुए भूहनेंगे देखिए एतनी देर भूनने से हमारा बेसन कितना फ्लफी होकर के तयार हुआ है जैसे जैसे हम इसको भूनेंगे हमारा बेसन फ्लफी होगा फिर उसके बार घ्राय होगा देखिए हमारे बेसन को भूनते हुए टोटल यहां 15 मिनट हो चुके है अब हम इसमें एड करेंगे हमारा ग्रेट किया हुआ मावा डाल के हम इसको अच्छी तरह से एक तरफ चलाते हुए मिक्स करेंगे यह देखिए कितना प्यारा लग रहा है हमारा बेसन का मिक्षर बहु मावे के मैल्ट होने के बाद हम इसको 5 मिनट भूनेंगे अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो टेस्टी और हैल्दी इज़ी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले पासी में बेल आइकन क्लिक करना भी ना भूले, देखिए हमारे बेसन के बबल्स खतम होते हैं, इतने हम हमारे बेसन को मावे के साथ अच्छी तरह भूनेंगे, देखिए हमारे बेसन के बबल्स वीरे दीरे खतम हो रहे हैं, हमारा मिक्स बन करके तयार है, गैस करेंगे बन, गैस पर रखेंगे दूसरी अधा कप पानी करेंगे मेल्ट देटें साथे अधा कप पानी की मेल्ड सेमाना को के रिभाष चिस में पानी दोनो चीजों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे हमारी चीणी बेशन का mixture यह दीखिए को चाशनी के साथ भी दिशन के mixture अची कग्रीस घृप ट्रस्फर गरी त्यार किया हूँ बर्फी का मिक्सर को स्वति हब थाली इस अशे कपड कर लिए अब गारम लिए कटा हूं हमारे बादाम से हमारी बर्फी को हम सैट होने के लिए छोड़ेंगे किचन सर्फेस पर आदे घंटे के लिए करेंगे इसकी कटिंग बर्फी हमारी अच्छे से सैट होकर के तयार है अब हम इसको कर लेते हैं कट देखिए इस परकार से हमारी बर्फी में कट लगा कर के तयार करेंगे बहुत ही सॉफ्ट हमारी बर्फी बन करके तयार हुई है देखिए दूसरी साइट से भी हम इसी परकार से कट लगा करके तयार करेंगे देखिए इस परकार से हमारी बर्फी निकाल करके तयार करेंगे बहुत ही सॉफ्ट और देखिए कितनी लाजवा बहुत आपको पसंद आई होगी आप भी अपने घरों में बनाएंगे और अपने फैमिली को इंजोई करवाएंगे घर की बनीवी हैल्दी मिठाई अपने अनुभाव हमारे शाथ शेयर करना ना बुले थैंक्स वोचिंग